असलाम अलेकुम मैं रख्रसर शामद खान हूँ और यह मेडिकल शॉट्स देख रहे हैं आप यूट्यूब पर और मैं आज आपको एक छोड़ी सीज बताऊंगा जो डियाबटीज में हम यूज करते हैं टर्म इसको बोलते हैं GI यानि ग्लैसेमिक इंडिक्स क्यूंकि मैं ब अदर वो तकरीबन मैक्सिमम अब्साइब जाता है 100% अब्साइब जाता है इसका मतलब हो गया जो इसका शुगर जो राइस होता है वो 100% पूरा चले जाता है खोन में तो वो उसका जो ग्लैसेमिक इंडेक्स नंबर है वो है 100 उससे आपको समझाएगी वो कितना मीठा है और एक साइड से आपका एक एपल है जो आप खाते हो वो उसका जो शुगर बढ़ता है दो गंटे में सिर्फ 35% उसका शुगर एब्साब होगा तो उसका जो जी आई है वो 35 है और जो चीनी है या जो ग्लुकोज है उसका जी आई 100 है तो हम ऐसी ही हर चीज का हिसाब करते ह आप पालक खाऊगे उसका हम जी आई बोलते हैं बहुत लो है जी पालक का जी आई जो है वो 15 है तो 100 अगर शुगर का है इसका सिरफ 15 है तो जी आई मैं यूज करते रहूंगा मेरे अपने वीडियो में तो यह आपको मैंने बता है कि जी आई ग्लैसीमिक डिक्स क्या होता लोवर दे जी आई बेटर जितना कम जी आई हो उतना बेतर है पचपन से नीचे होगा जी आई तो लो जी आई फूड है यह पचपन से लेकर सत्थर तक जी आई होगा तो मीडियम जी आई है और जो सत्थर के उपर जी आई होगा यह हाई जी आई वाले फूड्स हैं जो प्राइपटीस पेशन को हम नहीं देते हैं तो आगे मैं ये टर्म यूज़ करते होंगा देखते हैं मेरा वीडियो अल्लाहाफेज, have a nice time, bye